पी के आठ शहरों में एन आई ए की चापे मारी गोरखपुर देवरिया में एनाईय की रेड नकसली पंडिंग मामले में एनाईय का अक्शन पास जिलो के आठ शहरों में एनाईय का चापा और आजमगर प्रयागराज चंदौली में चापे मारी की गई है तो ये बड़ी खबार हम आपको बता रहे हैं, एहम खबार है नक्सली पंडिंग मामले में अनाईये ने एक्शन लिया है और पास दिलों के आठ जगवा पर चापे मारे की गे विवेक हमारे सयोगी हमारे साथ लाइब जोड़ चुके हैं, ज्यादा बाच्वीत करने के लिए क्या है पूरी जौनकारी विवेक? जितना जो उत्तर प्रदेश के अलावा आसपास के कई अन जो प्रदेश हैं, वहाँ पर इनका तार इनके जाल पहला हुआ था अब इस मामने को NIA ने टेक ओवर कर लिया है, जाच NIA कर रही है, बहुत सारे ऐसे साक्ष, बहुत सारे सबूत हाथ लगे हैं, जिन में कई बड़े नाम भी हैं, 36 गड़ से लेकर, बिहार से लेकर, मद्द परदेश, उत्तर परदेश, तमाम राज्यों में इनके तार जु विचार दारह से जुडने के लिए अभियान चलाता था, इसी तरह से तमाम और लोग हैं, जो अलग अलग तरीके से नकसली विचार दारह को पूरे उत्तर प्रदेश से लेकर, अन्य राज्यों में परचारिश, परदेश करने का काम कर रहे थे, इनकी जड़े तलाशने के ये एटियस ने जब शुरुआत की, तो कई राज्यों से चुटी जड़ाओं मिला, तो एनाईए नेस पूरे देश व्यापी चुटी नकसलीयों की जड़े तमाम प्रदेशों में हैं, खासकर उत्तर भारत के कई प्रदेश और वद्द भारत के कई प्रदेश इन से हुए हैं, नकसली राज्यों में उत्तर प्रदेश का जो पूरवांचल का तमान हुस्सा है, वहाँ पर नकसली गतिविदिया है, तो सबसे पहले जो रेड हुई है, आज जो रेड का सिलसिला शुरू हुआ है, और ये रेड अभी आगे चलेगी, आज पूरवांचल के महत पूर जनपद, आजमगर है, गोरकपुर है, प्रियागराज है, वारानसी है, वहाँ पर रेड चल लएगी है, और कई लोगों से पूस्ताज की जा रही है, जो पंडिंग की बात है, नकसलीों को पंडिंग करने वाले कई लोग अभी उठाए गए हैं, उनसे भी पूस्ता किया था, उनके पास से बहुत सारे एविडिंस मिले थे, बहुत सारे जो कम्प्यूटर है, लैप्टाप है, वो बरामद हुए थे, मोबाईल फोन मिले थे, उनसे जो उनको जो सर्च किया गया, उनको जो देखा गया, उनमें च्छानमिन की गई, तब कई चीजें सामने आ किया रहा है, इसमें एक नाम जो अभी N.I.A. ने उपन किया है, वो सुब्रमनियम का नाम है, सुब्रमनियम कौन है, कहा है, क्या है, ये अभी N.I.A. की बिलकुल, बिलकुल यो एक बहुत शुक्रिया तमाम ज़ानकारिय अब जे थम तक पहुचाने के लिए